वजीर का मद्दता इस समय नेडा एक मुड़ पर है और वो ज़्यादा से ज़्यादा कांगर से पक्ष है यहां के महराज हैं तो उनकी पक्ष में जा रही है जनता सब रम लेट सर रही है महराज यहां तो नमस्कार दोस्तों पुनीत हूँ अमरुजला से हम इस समय गांधी पार्क में खड़े हैं जो ग्वालियर में है ग्वालियर जो सिंधिया राजमंस की कभी राजधानी रही है माधव राव सिंधिया यहां से पाच बार सांसत रह चुके है अटल जी ने भी अपनी सियासत की सुरुवात भी ग्वालियर से ही की थी यानि कि ग्वालियर लोग सबा सीट पर सिंधिया परिवार का बड़ा प्रभाव है लोग का कहना है कि चुनाव कांग्रेस और भाजपा के बीच में ही होगा लोग का कहना है कि क्योंकि भाजपा सत्ता में थी और भाजपा के खिलाब भी लोग का मत है लोग का कहना है कि यहां बेरोजगारी बड़ी है जिस प्रकार से विकास होना चाहिए था उस प्रकार विकास नहीं हुआ है वहीं जो भाजपा को करीब से जानने वारे लोग है उनका कहना है कि भाजपा ने काफी विकास किया है चाहा देश हो चाहा विदेश हो वहां तक भ पजीर का मद्दता इस समय नेराइक मुड़ पर है और वो ज्यादा से ज्यादा कांग्रिस के पक्षिए मद्दाब करेगा भाजपा से किस बात की नाराजगी है नाराजी भाजपा से नाराजी का मतरतों पूरे देश में ही आपको मालूम है कि जो गोशनाएं होती हैं जिसको भाजपा को लोग देख रहे थे कि भाजपा आई जी और हमारे यहां तमाम तरही खुसियां आएंगी पहले भाजपा का जे नारा था कि भाजपा का कहना साप हर किसान का करजा माप तो हुआ नहीं और लोगों की उपर तमाम तरहीं के करज बाजब पाके खिलाब उसके खिलाब लोग बूट करेंगे घरनेबाद आप क्या मानना को लेकर बाताओं का तो महाराज रही है महाराज तो राम लहर मोधी लहर है बहुत है हमाराज प्रौालिर में तो मौधी को वोट दिया तरहा है बाज बाजपा को यह यानिक उनका कंड्य प्रभी है अच्छा चल रहा है उन्हें अभी तक जो भी क्या है अपनी जनता के लिए किया काम को देखर लोग वोट करें आप बचाइए लेकिन प्रतियाशी से चुनाओं मतलब नहीं है जो मोदी की लेहर चली होगी है लोग उधर वोट करें बस वोट करें जी आपका क्या मानना है लेकिन प्रतिया चुनाओं भाजपा और कांग्रेस के बीच में हैं लेकिन जिस तरह से बात निकल कर सामने आ नहीं है उसके मताबिक लोग ये भी कहना है कि जहां सिंध्या परिवार कहेगा चितरे से ग्वालीयर सीट पर शुरूआ से अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें